Pitru Paksha 2024 कब शुरू होगा? पितृपक्ष जानिए तिथि, श्राद्ध का महत्व, विधि और पूजा सामग्री list. Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। Pitru Paksha 2024 कब शुरू होगा? पितृपक्ष में जानिए तिथि, श्राद्ध का महत्व, विधि और पूजा सामग्री लिस्ट। ब्रह्म पुराण में बताया गया है कि विधि विधान से पितरों का तर्पण करने से पितृ ऋण चुकाने में मदद मिलती है। इस समय पितरों की आत्मा की शांति के लिए पिंडदान और श्राद्ध किया जाता है। इस समय कुल पितरों को स्मरण करने, उनकी पूजा और तर्पण करने का होता है। पितृपक्ष 2024 हिंदू धर्म में पितरों का बहुत महत्व है। भाद्रपद माह की पूर्णिमा तिथि से अमावस्या तक के समय को पितृपक्ष कहा जाता है। इस वर्ष 17 सितंबर से पितृपक्ष शुरू होगा और 2 अक्टूबर को समाप्त होगा। ये समय कुल के पितरों को स्मरण करने, उनकी पूजा और तर्पण करने का होता है। इस समय शुभ कार्य बंद हो जाते हैं। ब्रह्म पुराण में बताया गया है कि विधि विधान से पितरों का तर्पण करने से पितृ ऋण चुकाने में मदद मिलती है। इस समय पितरों की आत्मा की शांति के लिए पिंडदान और श्राद्ध किया जाता है। आइए जानते हैं पितृपक्ष तिथि, श्राद्ध का महत्व, श्राद्ध विधि और सामग्री की पूरी सूची। वर्ष 2024 में पितृपक्ष के दौरान श्राद्ध की तिथियां: पूर्णिमा का श्राद्ध 17 सितंबर मंगलवार, प्रतिपदा का श्राद्ध 18 सितंबर, द्वितीया का श्राद्ध 19 सितंबर गुरुवार, तृतीया का श्राद्ध 20 सितंबर शुक्रवार, चतुर्थी का श्राद्ध 21 सितंबर शनिवार, महाभरणी 21 सितंबर शनिवार, पंचमी का श्राद्ध 22 सितंबर रविवार, षष्ठी का श्राद्ध 23 सितंबर, पंचमी का श्राद्ध 22 सितंबर रविवार, षष्ठी का श्राद्ध 23 सितंबर सोमवार, सप्तमी का श्राद्ध 23 सितंबर सोमवार, अष्टमी का श्राद्ध 24 सितंबर मंगल, नवमी का श्राद्ध 25 सितंबर बुधवार, दशमी का श्राद्ध 26 सितंबर गुरुवार, एकादशी का श्राद्ध 27 सितंबर शुक्रवार, द्वादशी का श्राद्ध 29 सितंबर रविवार, मंधा श्राद्ध 29 सितंबर रविवार, त्रयोदशी का श्राद्ध 30 सितंबर सोमवार, तिथि का श्राद्ध 1 अक्टूबर मंगलवार, सर्वपितृ अमावस्या 2 अक्टूबर बुधवार। पितृपक्ष में श्राद्ध का महत्व। पितृपक्ष के दौरान पितरों के लिए सभी प्रकार के अनुष्ठान करने से पितृदोष पितृदोष से मुक्ति मिलती है और पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है। इससे जीवन में परेशानियों का अंत होता है और सुख समृद्धि बढ़ती है। श्राद्ध विधि और पूजा सामग्री की सूची। पितृपक्ष में किसी ब्राह्मण के जरिए पितरों का तर्पण करना चाहिए। श्राद्ध में दान का विशेष महत्व है। ब्राह्मण के साथ साथ जरूरतमंद लोगों को भी दान देना चाहिए। कौवे, कुत्ते और अन्य पशु पक्षियों को भोजन कराना चाहिए। श्राद्ध के लिए सिंदूर, रोली, सुपारी, रक्षा सूत्र, कपूर, जनेऊ, हल्दी, घी, शहद, काला तिल, तुलसी और पान के पत्ते, जौ, गुड़, दिया, अगरबत्ती, दही, गंगाजल, केला, सफ़ेद फूल, उड़द की दाल, मूंग और ईख की ज़रूरत होती है। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये पितृपक्ष वीडियो? प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.